हरे कृष्ण। Srimad Bhagavatam स्कंध दो, अध्याय नौ, आज का श्लोक है थर्टी सेवन। एतन्मत्तं समातिष्ठ परमेण समाधिना। भवान् कल्पविकल्पेषु न विमुह्यति कर्हिचित्। अनुवाद और तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा श्रील प्रभुपाद की जय। भगवान कहते हैं ब्रह्मा से, हे ब्रह्मा, तुम मन को एकाग्र करके इस निर्णय का पालन करो। तुम्हें ना तो आंशिक और ना ही पूर्ण प्रलय के समान किसी प्रकार का गर्व विचलित कर सकेगा। तो हम देखते हैं, हमने अभी चतुर्श्लोकी भागवतम पढ़ा। जैसे चतुर्श्लोकी भगवत गीता है, कृष्ण अर्जुन को बताते हैं, वैसे ही चतुर्श्लोकी भागवतम ब्रह्मा जी को कृष्ण देते हैं। और उसमें ब्रह्मा जी कहते हैं कि <clears throat> मुझे कोई अहंकार ना हो जाए, क्योंकि ब्रह्मा का पद बहुत बड़ा है, ब्रह्मा को बहुत सारा भगवान का ब्लेसिंग्स मिला हुआ है, भगवान से उन्होंने डायरेक्ट मिले, हाथ मिलाया भगवान ने उनके साथ। भगवान का वैकुंठ धाम सृष्टि करने से पहले ही भगवान ने उनको दर्शन करा दिया। और <clears throat> सृष्टि का कार्य में ब्रह्मा ही ब्रह्मांड का राजा है। तो ब्रह्मा जी को लग रहा था कि मुझे कोई कहीं अहंकार ना हो जाए। तो भगवान आश्वासन देते हैं, हे ब्रह्मा, तुम मन को एकाग्र करके इस निर्णय का पालन करो, इस निर्णय का सृष्टि करने के लिए। तो इसी प्रकार हमें कृष्ण में मन को एकाग्र करते हुए अपने समस्त स्वधर्म का पालन करना चाहिए। स्वधर्म दो प्रकार का होता है, आत्मा का और शरीर का। तो आत्मा का स्वधर्म कृष्ण की सेवा है, शरीर का स्वधर्म है पेट का पालन पोषण, फैमिली का पालन पोषण, जो भौतिक कर्तव्य शरीर से रिलेटेड होता है। तो भले ही हम वही कर्तव्य पालन करें, लेकिन हमें क्या करना चाहिए? भगवान में मन को एकाग्र करते हुए करना चाहिए। तब क्या होगा? कृष्ण कहते हैं ब्रह्मा से, तुम्हें ना तो आंशिक ना ही पूर्ण प्रलय के समान किसी प्रकार का गर्व विचलित कर सकेगा। अर्थात प्रलय होता है तो भगवान सृष्टि करते हैं, है ना? भगवान सृष्टि करते हैं, एक्चुअली ब्रह्मा जी करते हैं, भगवान की ही शक्ति से, भगवान का दिया हुआ बुद्धि से। तो कई बार ऐसा होता है कि हम जिस भी पोजीशन में हैं, अगर हम कृष्ण में हमारा मन नहीं है और लोग मान लीजिए आपको मानने लग गए, आप फेमस हो गए, पोजीशन भी आपका हाई है, तो व्यक्ति क्या हो जाता है, पफ्ड अप हो जाता है, उसको अहंकार हो जाता है। तो ब्रह्मा जी बहुत बुद्धिमान है, तो पहले ही भगवान से कहते हैं कि कहीं मेरे साथ ऐसा ना हो, और भगवान उनको आश्वासन देते हैं कि मन को मुझ में एकाग्र रखो तो ऐसा कभी भी नहीं होगा।
तो इसी प्रकार ये जो <laughs> शिष्य परंपराओं के बारे में श्रील प्रभुपाद जी तात्पर्य में बताते हैं कि मनुष्य को तथाकथित वैयाकरणों के निर्णय से या अन्य अल्पज्ञानियों के निर्णय से पथभ्रष्ट नहीं होना चाहिए। जैसे शास्त्र को खुद पढ़ के कुछ अपने मनमानी ढंग से समझना या ऐसे व्यक्ति से समझना जो प्रामाणिक व्यक्ति नहीं है, इससे परंपरा पद्धति का पालन नहीं होगा। और जब परंपरा पद्धति का पालन नहीं होगा तो व्यक्ति का मन कृष्ण में स्थित नहीं हो पाएगा, तो भगवत धाम नहीं प्राप्त कर पाएगा और कुछ ना कुछ अड़चने आती रहेंगी। लेकिन जब गुरु का कृपा होती है, आश्वासन होता है, जैसे कृष्ण ने आश्वासन दिया ब्रह्मा जी को, तब वो उन मिथ्या अहंकार से मुक्त होने में सफलता प्राप्त करते हैं। किसी को अपने अधूरी संसारिक ज्ञान के आधार पर अपना निष्कर्ष निकालने का प्रयत्न नहीं करना चाहिए। लोग बहुत जजमेंटल हो जाते हैं, अपना थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस जो उनको हुआ है इसी जन्म में, उसी के आधार पर वो बहुत सारी बातें करने लगते हैं। लेकिन अधूरे संसारिक ज्ञान है वो, क्योंकि संसार तो बहुत बड़ा है। <clears throat> तो जो प्रामाणिक गुरु है वो शिष्य को कभी भी शब्द जाल में नहीं फंसाते हैं। शब्द जाल में फंसाने का मतलब है कि जो शिष्य को अच्छा लगे और जो शिष्य सुनना चाहता है उसके हिसाब से उसको बोलना और शास्त्रों का सहारा लेना, ताकि शिष्य उनके साथ जुड़े रहे, धन आदि प्रदान करते रहे। तो ये सही शिक्षा नहीं है। प्रामाणिक गुरु कभी भी शिष्यों के हिसाब से नहीं बोलते। प्रभुपाद जब अमेरिका गए, लंदन गए, बाहर के सारे कंट्रीज में प्रचार किया, शिष्य लोग <clears throat> विदेशी थे तो उनके हिसाब से उन्होंने कुछ भी नहीं बोला, उन्होंने वही स्ट्रिक्टनेस रखा। तो इसी प्रकार शास्त्रों में जो बताया गया है उसके साथ कोई भी प्रामाणिक गुरु कुछ भी कंप्रोमाइज नहीं करते या मनमानी ढंग से अपने आप नहीं बताते हैं। तो श्रीमद् भागवतम की 1.2.20 श्लोक प्रभुपाद यहाँ कोट करते हैं, रेफरेंस देते हैं कि इस आत्माराम स्थिति में जो भक्ति करने के फलस्वरूप सांसारिक इंद्रिया सुख उपभोग से पूर्ण विरक्ति द्वारा प्रकट होती है, मनुष्य भगवत तत्व को समझ सकता है। तो भक्ति से ही विरक्ति आएगी। कोई विरक्त हो जाए पर भक्ति नहीं है तो कभी भी वो माया जाल में फंस सकता है। लेकिन जब हम भक्ति करते रहेंगे, जैसे एक ब्रह्मचारी है, उनको स्त्री के बारे में नहीं सोचना। अगर वो ऐसा सोचता रहेगा कि मुझे स्त्री के बारे में नहीं सोचना, स्त्री के बारे में नहीं सोचना, स्त्री के बारे में नहीं सोचना, मतलब वो सोच रहा है स्त्री के बारे में। लेकिन अगर वो कृष्ण के बारे में सोचेंगे, कृष्ण कैसे सेवा करूँ कृष्ण की, कैसे और अधिक माला जप करूँ, अच्छे से माला जप करूँ, तो फिर वो किसी स्त्री के बारे में नहीं सोच पाएगा, बिजी रहेगा। तो इस तरह से हमारा मन जो है हाँ उस बंदर की तरह है जो एक पेड़ से दूसरे पेड़ में जंप करता रहता है। तो इसलिए उसको अगर कोई एंगेजमेंट नहीं मिलेगा, जो कि भगवान के चरण कमलों में अगर एंगेजमेंट नहीं मिलेगा मन को तो ये ये अपना नेचर नहीं छोड़ने वाला। उसको आध्यात्मिकीकरण करना ही होगा। अगर हम रियल हैप्पीनेस को प्राप्त करना चाहते हैं तो असली आनंद है उसको प्राप्त करना चाहते हैं। भगवत गीता में भी भगवान कहते हैं टेन पॉइंट टेन जो चतुश्लोकी गीता में आता है तेषां सततयुक्तानां भजतां प्रीतिपूर्वकं ददामि बुद्धियोगं तं येन मामुपयान्ति ते। जो भक्त प्रीतिपूर्वक भगवान की दिव्य भक्ति में लगे रहते हैं, उन्हें भगवान अपने अहेतु की कृपा से प्रत्यक्ष आदेश देते हैं, जिससे वे भगवान के धाम को लौटने के मार्ग में अग्रसर हो सके। जो ददामी बुद्धि योगम तम, जो भक्त भगवान की सेवा में लगा रहता है, भगवान उसको क्या करते हैं? बुद्धि योग प्रदान करते हैं, बुद्धि प्रदान करते हैं, ताकि वो भगवान तक पहुंच सके। तो यहाँ पे गोपाल तापनी उपनिषद श्रुति में कहा गया है, गोपवेशो में पुरुषः पुरुषतात् आविर्बभूव। ब्रह्मा जी के समक्ष भगवान ग्वाले के रूप में अर्थात ब्रजेंद्र नंदन श्री कृष्ण के रूप में प्रकट हुए, और जिसका वर्णन बाद में ब्रह्मा जी भी ब्रह्म संहिता में करते हैं फाइव पॉइंट ट्वेंटी नाइन श्लोक में। चिंतामणि प्रकर सद्मसुकल्पवृक्ष लक्षावृतेषु सुरभिरभिपालयन्तम् लक्ष्मीसहस्रशतसम्भ्रमसेव्यमानम् गोविन्दमादिपुरुषं तमहं भजामि। ब्रह्मा जी भगवान श्री कृष्ण की पूजा करना चाहते हैं, तो सर्वोच्च वैकुंठ लोक गोलोक वृंदावन में वास करते हैं, जहां वे ग्वाले के वेश में सुरभि गोवे पालते हैं और जहां हजारों लक्ष्मियां प्रेम तथा आदरपूर्वक उनकी सेवा करती है। अतः श्री कृष्ण ही परमेश्वर के मूल रूप है, कृष्णस्तु भगवान स्वयं। इस आदेश से भी यही स्पष्ट है। <coughs> श्री भगवान तो श्री कृष्ण है, वे सीधे नारायण या पुरुष अवतार नहीं है, जो बाद में रूप है। अतः श्रीमद् भागवत का अर्थ है भगवान कृष्ण का बोध, और श्रीमद् भागवत भगवत गीता की तरह भगवान की वाणी का ही प्रतिनिधित्व करता है। तो भगवत गीता और भागवतम में एक्चुअली कोई अंतर नहीं है, बस इतना अंतर है कि कृष्ण ने डायरेक्ट मुख से भगवत गीता कहा और श्रीमद् भागवतम जो है वो भगवान के बारे में है, और वो भी भगवान के ही मुख से निकला है। सारे शास्त्र भगवान से ही प्रकट होते हैं।
तो थर्टी एट श्लोक का है और ये बात बताते हैं यमराज अपने यमदूतों को, धर्मम तो साक्षात भगवत प्रणीतम। जो ये धर्म है, ये भगवान ही बना सकते हैं। धर्म क्या है, अधर्म क्या है, कोई मनुष्य इसको जज नहीं कर सकता है। श्लोक नंबर थर्टी एट। श्री शुकवाच सम्प्रदिश्यैवमजनो जनानां परमेष्ठिनम् पश्यतस्तस्य तद्रूपम् आत्मनो न्यारुणद्धरिः। शुकदेव गोस्वामी ने महाराज परीक्षित से कहा, जीवात्माओं के नायक ब्रह्मा को अपने दिव्य रूप में श्री भगवान हरि इस प्रकार उपदेश देते दिखे और उपदेश देने के बाद भगवान क्या हो गए? अंतर्धान हो गए वहाँ से। तो हम देखते हैं कि ब्रह्मा जी ने तपस्या, ब्रह्मा जी का जन्म होता है भगवान के नाभि कमल से। फिर ब्रह्मा जी प्रकट, ब्रह्मा जी देखते हैं कि अरे मैं कहाँ से जन्म हुआ, तो ढूंढते हैं अपना सोर्स नहीं ढूंढ पाते हैं। फिर तपा करते, तपस्या करते हैं और फिर भगवान हरि उनके सामने प्रकट होते हैं और इतना प्रसन्न होते हैं ब्रह्मा की तपस्या से कि वैकुंठ जगत का दर्शन कराते हैं। फिर ब्रह्मा जी को चतुर्श्लोकी भागवतम देते हैं और ब्रह्मा जी को आश्वासन देते हैं कि मन को मेरे में एकाग्र करो तो आपको कभी भी अहंकार नहीं होगा। और इस प्रकार उपदेश देकर भगवान अंतर्ध्यान हो गए। तो ये जो चार श्लोक भगवान बोल के अभी अंतर्ध्यान हो गए, ये चार श्लोकों में श्रीमद् भागवत के सार का उपदेश दिया गया है। जितने भी जीवात्माएं हैं वो पृथक पृथक व्यक्ति है और ऐसे व्यक्तियों में भगवान हरि सर्वश्रेष्ठ है। यानी भगवान भी एक व्यक्ति है। लोग सोचते हैं कि भगवान व्यक्ति नहीं है, भगवान की कोई इंडिविजुअलिटी नहीं है और ना हमारा इंडिविजुअलिटी है। हालांकि शास्त्र इसका समर्थन नहीं करते हैं। तो श्रुति मंत्र से ये पुष्टि होती है, नित्यो नित्यानाम चेतनच्च चेतनानाम। अतः दिव्य जगत में निराकार रूप के लिए कोई स्थान नहीं है, जैसा कि भौतिक संसार में है। तो निराकार करके वैकुंठ में कोई कंसेप्ट नहीं है। आध्यात्मिक जगत में प्रत्येक वस्तु ज्ञान से परिपूर्ण है, इसलिए दिव्य जगत की प्रत्येक वस्तु, स्थल हो, जल हो, वृक्ष, पर्वत, नदी, सरोवर हो, मनुष्य, पशु, पक्षी, पूर्ण चेतन है। वहाँ के पशु भी बोल सकते हैं। आपने बचपन में कभी कॉमिक्स पढ़ा होगा तो चिड़िया बोल रही है, कार्टून भी देखा होगा, चिड़िया बोल रही है, वृक्ष बोल रहा है। ये इमेजिनेशन कहाँ से आया? क्योंकि वैकुंठ जगत में जो आध्यात्मिक जगत है उसमें हर आ, जो भी जिस शरीर में है हर कोई पूर्ण चेतन है। वो उस शरीर को इसलिए धारण किया है ताकि भगवान की सेवा कर सके। जैसे बहुत सारे शुक सारिकाएं, तोता जो अलग अलग कलर के है, वो वृंदा देवी तुलसी महारानी की असिस्टेंट है, सहायता करते हैं भगवान की लीलाओं में। जैसे सुबह सुबह भगवान को, राधा रानी को जगाने के लिए वो लोग सुमधुर संगीत गाते हैं। और यहाँ के कुत्ता हो, चाहे हाथी हो, चाहे कोई भी जीव जंतु हो या वृक्ष हो, बात नहीं कर सकते या उनकी भाषा इंसान को नहीं समझ में आएगा ना। इस तरह से होता है ना, इंसान की भाषा किसी और दूसरे इंसान को जो दूसरे डायलेक्ट्स बोलते हैं या लैंग्वेज बोलते हैं समझ नहीं आता। लेकिन भगवान के धाम में सबको संस्कृत आती है, देव भाषा है ये। तो वहाँ पे हर कोई बात करते हैं, हर कोई पूर्ण चेतन है, चाहे पर्वत हो, चाहे नदी हो, कुछ भी हो, फ्लावर ही क्यों ना हो। सर्वश्रेष्ठ वैदिक साहित्य श्रीमद् भागवत से हमें ये सूचना प्राप्त होती है। और भगवान ने ये सूचना ब्रह्मा जी को इसलिए दी थी क्योंकि वो जीवात्माओं के नायक हैं। तो ब्रह्मा जी आगे यही सूचना, यही शिक्षा अपने पुत्र नारद को देते हैं और नारद ने इसको व्यासदेव को दिया और व्यासदेव जी ने शुकदेव गोस्वामी को दिया और अभी शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को भागवत सिखा रहे हैं। श्लोक नंबर थर्टी नाइन। अंतर्हितेन्द्रियार्थाय हरये विहिताञ्जलिः सर्वभूतामयो विश्वं ससर्जेदं सपूर्ववत्। भक्तों की इंद्रियों को दिव्य आनंद प्रदान करने वाले श्री भगवान हरि के अंतर्धान हो जाने पर ब्रह्मा जी हाथ जोड़े हुए ब्रह्मांड की जीवात्माओं से पूर्ण वैसी ही सृष्टि पुनः करने लगे जिस प्रकार वो इसके पूर्व की थी। तो ब्रह्मा ही जितने बार <clears throat> सृष्टि का वो होता है तो ब्रह्मा जी सृष्टि करते हैं। भगवान ने ये दायित्व ब्रह्मा जी को ही दिया है और कृष्ण की इच्छा से ही ब्रह्मा जी इस कार्य में लगे रहते हैं और इसलिए उनके जीवन के अंत में वैकुंठ लोक को प्राप्त करते हैं। तो ब्रह्मा जी जीवात्माओं की उत्पत्ति नहीं करते हैं, ब्रह्मा जी उन जीवात्माओं को उनके कर्म के हिसाब से शरीर प्रदान करते हैं। जैसे हमें मनुष्य शरीर प्रदान किया, किसी को कोई शरीर प्रदान किया, वैसे।
और शुद्ध भक्त को पाना अत्यंत दुर्लभ है। ये हरिभक्ति सुधोदय में थर्टीन पॉइंट टू श्लोक में भी है। सुदुर्लभा भागवता ही लोके। <coughs> सॉरी तो हे भगवत भक्त, आंखें तुम्हें देखकर सफल हो जाती है। वैष्णव भजन है ना? गंगारा परश होते पश्चाते पावन। दर्शने पवित्र करो এই তোমার गुण। दर्शन पवित्र करो ये तुम्हार गुण। भक्त हमें दर्शन से ही पवित्र करते हैं। अगर सब आपके आसपास भक्त हैं तो आपसे अधिक लकी और कोई भी नहीं है, क्योंकि हम भक्तों को देखकर पवित्र होते हैं। जैसे कोई नेगेटिव पर्सन को देखकर मन में नेगेटिव विचार भर जाता है, भक्तों को देखकर कृष्ण कॉन्शियस भावना उत्पन्न होती है, जो हमें दिव्य आनंद प्रदान करते हैं। तो आ, और कहा गया है कि तुम्हारे देह के स्पर्श से स्पर्श की पूर्ति हो जाती है। जैसे सनातन गोस्वामी जब चैतन्य महाप्रभु से बनारस में मिलने आए थे तो सनातन गोस्वामी फकीर जैसे उसमें थे और महाप्रभु उनको गले लगाते थे बार बार, बाद में भी हमेशा, और बोलते हैं तुम्हारे जैसे भक्तों का स्पर्श करने से तो पवित्र हो जाते हैं, हर कोई पवित्र हो जाता है। तो भक्त के स्पर्श से, भक्त के दर्शन से हम पवित्र होते हैं। <coughs> और कैसे आ, कैसे पवित्र होते हैं? स्पर्श कैसे होगा? स्पर्श जैसे भक्त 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 से आलिंगन करते, लेकिन ये वैष्णव एटिकेट है कि हमसे अगर कोई सीनियर है भक्ति में तो हम दौड़ दौड़ के उनका आलिंगन करने नहीं जाएंगे, हम उनको प्रणाम करेंगे, दंडवत प्रणाम, पंचांग प्रणाम करेंगे माता लोग। लेकिन अगर सीनियर हमें हक कर रहे हैं, जैसे माता जी माता जी को हक करेंगे, प्रभु जी प्रभु जी को करेंगे, तो सीनियर प्रभु जी जूनियर एक प्रभु जी भक्त में जो जूनियर है, मतलब नए आए हैं, उनको हक कर रहे हैं, तब वो हक कर सकते हैं। लेकिन वो स्वयं जाके नहीं करना चाहिए, स्वयं जाके तो प्रणाम करना चाहिए। तो ये ध्यान रखना चाहिए। तो इस प्रकार स्पर्श होता है। जीभा तुम्हारे गुणों के गान के लिए है। तो जब हम वैष्णव के गुणगान गाते हैं, भगवान अत्यंत प्रसन्न होते हैं। और वैष्णव की जब बुराई करते, निंदा करते हैं, अत्यंत अप्रसन्न हो जाते हैं। वैष्णव भले ही माफ कर दे, कृष्णा माफ ही नहीं करते। तो बेटर है कि हम अपने आप पर कंट्रोल कर लें, जो बहुत मुश्किल होता है निंदा करना, क्योंकि आदत हो जाती है, जजमेंटल बन जाते हैं हम लोग, छोटी छोटी बातों में लोगों को जज करते हैं। लेकिन हमें खुद को जज करना चाहिए और लोगों को नहीं करना चाहिए। इससे हमारे अंदर एक सुंदर गुण विकसित होगा।
तो कई बार होता है लोग सामने बहुत तारीफ करते हैं और बाद में किसी से पता चला कि वही उनकी बहुत बुराई करते हैं, तो ऑब्वियसली लोगों को उन पर भरोसा हट जाता है। तो बेटर है कि ना सामने निंदा करें, ना बैकग्राउंड बैकग्राउंड में करें, हम सिर्फ गुणगान करें और भक्ति में ध्यान दें। इस संसार में भगवान का शुद्ध भक्त पाना क्यों ऐसा है? क्योंकि इस संसार में भगवान का शुद्ध भक्त पाना अत्यंत दुर्लभ है। <clears throat> प्रारंभ में इसमें बताया गया है कि प्रारंभ में जीवात्माओं को इंद्रिय इस हेतु प्रदान की गई थी कि वे उनसे भगवान अथवा उनके भक्तों की प्रीतिपूर्वक सेवा करें, किंतु बद्ध जीव बहिरंगा शक्ति के मोह से क्या हुआ, इंद्रिय तृप्ति करने लग गए। जो इंद्रिय दिया उससे हम लोग इंद्रिय तृप्ति करने लग गए, तो हम हमेशा यहाँ बद्ध होकर रह जाते हैं। तो भगवान ने क्या दिया कि प्रीतिपूर्वक सेवा करे भगवान की, तो उन इंद्रियां और तुष्ट हो जाएंगे, इंद्रिय तृप्ति करने से तुष्ट नहीं होंगे। <clears throat> हाँ, जब हम नए नए हैं भक्ति में, अभी ब्रह्मभूत प्रसन्नात्मा अवस्था प्राप्त नहीं किया है, तो क्या होगा, जो हम भगवान से रिलेटेड चीजें करेंगे तो विष जैसा लगेगा स्टार्टिंग में। लेकिन ऐसा ही होता है सतोगुण में पहले विष जैसा लगता है, फिर अमृत लगता है। रजोगुण में पहले अमृत जैसा लगता है, फिर विष जैसा लगता है। तमोगुण में तो पहले भी विष जैसा, बाद में भी विष जैसा ही है। तो इसलिए प्रारंभ में हमें कैसा भी लगे भक्ति में, हमें शास्त्रों के अनुसार भक्ति में स्ट्रिक्टली <clears throat> लगे रहना चाहिए। तो ये जो भौतिक संसार की सृष्टि किया है भगवान ने, बद्ध जीव को एक अवसर देने के लिए कि हम जो है भगवान की भक्ति करके भगवत धाम वापस जाए। तो इसीलिए ब्रह्मा जी ने ऐसा नहीं कि सृष्टि ही करने में लगा दिया अपना पूरा समय, वो भक्ति के प्रचार के लिए अपना परंपरा भी बनाया। श्लोक नंबर चालीस पढ़ के आज हम भगवत कथा का समापन करेंगे। श्लोक नंबर चालीस, प्रजापतिर्धर्म प्रतिर एकदा नियमान् यमान् भद्रं प्रजानामन्विच्छन् अतिष्ठत् स्वार्थकाम्यया। एक बार जीवों के पूर्वज तथा धर्म के पिता ब्रह्मा जी ने समस्त जीवात्माओं के कल्याण में ही अपना हित समझते हुए विधि पूर्वक यम नियमों को धारण किया। तो यम नियमों को धारण किए बिना <clears throat> कोई उच्च उच्च पद पर आसीन नहीं हो सकता। यम का होता है, यम मतलब जो नहीं करना चाहिए और नियम मतलब जो करना चाहिए। तो नियम तो बनाना पड़ेगा ना, आप जैसे फैमिली के हेड है तो फैमिली में कुछ नियम बनाना पड़ेगा, ये करना है ये नहीं करना है। सोसाइटी में भी क्या करना है क्या नहीं करना है वो मेंशन होता है। इवन um, कोई कंट्री का भी अलग अलग नियम होता है।
इंद्रिय तृप्ति का असंग असंयमित जीवन पशु जीवन है और ब्रह्मा जी ने अपनी संततियों को उच्चतर कर्तव्य निर्वाह हेतु इंद्रियों पर संयम रखने की शिक्षा दी। हमेशा हमें इंद्रियों पर संयम करना चाहिए। Every day we can try it. हर दिन हम प्रयास कर सकते हैं कि हम अपनी इंद्रियों पर कितना संयम रख रहे हैं। तो ब्रह्मा जी भगवान के दास के रूप में सभी का कल्याण चाह रहे थे और जो भी अपने कुल तथा पीढ़ियों के कल्याण की कामना करते हैं उनको एक नैतिक और धार्मिक जीवन बिताना चाहिए, तभी परिवार का कल्याण होगा। अन्यथा इंद्रियों की संयम के बिना तो परिवार <clears throat> चलेगा ही नहीं। तो आगे श्रील प्रभुपाद जी तात्पर्य बोलते हैं कि जो ईश्वर भक्त नहीं है वो सांसारिकता में कितना ही पटु क्यों ना हो, किसी उत्तम गुण से संपन्न नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि सांसारिक गुण को उत्तम नहीं माना गया है, आध्यात्मिक गुण को माना गया है। तो ब्रह्मा तथा उनके शिष्य परंपरा के अनेक व्यक्ति जो भगवान के शुद्ध भक्त है, तब तक स्वयं ऐसा आचरण नहीं करते जब तक अपने आश्रितों को किसी भी प्रकार का उपदेश नहीं देते। मतलब जैसे एक एग्जाम्पल है, एक साधु के पास एक बूढ़ी अम्मा अपने पोते को लेकर आए क्योंकि उसको बहुत मीठा खाना पसंद था और दांत सारा खराब हो गया। तो उस साधु ने कहा कि एक महीने बाद आई है उसको लेकर। तो एक महीने बाद आई तो फिर साधु ने बस इतना कहा उस बच्चे से कि तुम मीठा इतना मत खाना कि दांत खराब हो रहा है, तो मीठा मत खाना। तो फिर बूढ़ी अम्मा ने कहा कि एक महीने पहले ही बोल देते आपको, अगर आपको यही बोलना था। तो फिर साधु ने कहा कि एक महीना पहले मैं ही बहुत मीठा खाता था, तो ये एक महीना मैंने प्रैक्टिस किया, कंट्रोल किया मीठा नहीं खाने का, जब मैं नहीं खाया तब मैं इसको उपदेश दे सकता हूँ। तो उसी प्रकार से उपदेश देने से पहले हमें उसे अप्लाई करना पड़ता है, तब उपदेश का असर पड़ता है। तो यही बोला साधु ने बूढ़ी अम्मा को कि अब मैं जो बोलूँगा इस पर असर पड़ेगा क्योंकि मैं उसको फॉलो कर रहा हूँ। तो हम जब फॉलो करते हैं और जब हम रियलाइज नॉलेज शेयर करते हैं लोगों का, तब लोगों पर उसका इम्पैक्ट पड़ता है। हाँ, निश्चित रूप से श्रील प्रभुपाद शुद्ध भक्त है, उनके डिसाइपल्स जो है वो शुद्ध भक्त है, कृष्ण का कथन बहुत पावरफुल है। लेकिन अगर हमें माध्यम बनना है तो हमें भी प्योरिटी मेंटेन करना है, हमें भी साधना करना है अच्छे से, और तब जाकर जो है ये परफेक्ट प्रीचिंग हो पाएगा। तो आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद भागवत क्लास अटेंड करने के लिए। हरे कृष्णा। ग्रंथराज Srimad Bhagavatam की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, गुरु महाराज की जय। हरे कृष्णा।